स्वागत है आप सबका Divine Daizy Counselor चैनल में। दोस्तों, आज हम chakra meditation के बारे में जानेंगे। ये क्या है, क्यों करना है, कब करना है और क्या होता है। तो चक्रों के बारे में अगर आपने नहीं सुना है तो ये हमारे शरीर में जो 7 चक्र है वो ये है। आपको इंटरनेट के ऊपर इसके एक्टिवेशन से लेके क्लीनिंग से लेके हीलिंग से लेके ये अलग अलग 3 चीज़ों के रिलेटेड वीडियोस मिलेंगे। अब इनका काम क्या है, हमारे शरीर में जो यूनिवर्स से आ रही ऊर्जा है उसको प्रसारित करना। तो इनका बहुत की रोल है। वैसे तो बहुत सारे नाड़ी 100 चक्रा होते हैं और ये बहुत डीप साइंस है। अगर किसी को इंटरेस्ट है तो हर एक चक्रा के रिलेटेड, इसके इम्पोर्टेंस के रिलेटेड, क्यों इसको एक्टिवेट करना चाहिए, क्यों यह मेडिटेशन करना चाहिए, उसके रिलेटेड बहुत सारे डिटेल इन डेप्थ वीडियो मिलेंगे फ्रॉम राइट पर्सन। मैं वो राइट पर्सन नहीं हूँ, मुझे ज्ञान है एटलीस्ट 60 to 70%, पर मेरे पास इसके लाभ के उदाहरण हैं, इसीलिए ये मेडिटेशन मैंने आप लोगों के साथ शेयर करना सही समझा। ठीक है, law of attraction प्रैक्टिस कर रहे हैं, लाइफ में पॉजिटिविटी अट्रैक्ट करना चाहते हैं तो आपके अंदर के इमोशन का हीलिंग बहुत ज़रूरी है। ठीक है, आपकी जो इंटरनल बॉडी है उसका क्लीनिंग बहुत ज़रूरी है, जिसके अंदर जो है ये chakra meditation बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं। आपके जितने भी इमोशनल वुंड्स होते हैं, आपके सप्रेस्ड इमोशन, उसका हीलिंग जो है वो इससे होता है। तो मैंने एक दो लोगों को बस ऐसे ही रैंडमली, उनकी प्रॉब्लम बहुत इमोशनल थी, डीप थी, तो मैंने सजेस्ट किया था। तो कुछ मैसेज आए मुझे जिसके अंदर उन्होंने बोला कि ये करके उनको अच्छा लगता है और मेरी ज़िंदगी में भी मैंने इसका देखा है। मैं कब करती हूँ मैं आपको बताती हूँ आगे। तो मुझे लगा कि यहाँ पे भी बहुत सारे लोग होंगे जो थोड़े से स्पिरिचुअली भी इन चीज़ों को समझना चाहेंगे। So I thought to share it. इस वीडियो के नीचे I will share the link जिसको मैं हमेशा यूज़ करती हूँ chakra meditation के लिए। मैं कब करती हूँ? दोपहर को जब मेरे पास आधे घंटे का टाइम है, मैं नैप ले रही हूँ फ्री होके, तब कई बार इसको मैं चलाती हूँ। सेकेंड, जब इमोशनल बैगेज बहुत ज़्यादा बढ़ गया हो मन का और कोई भी अफर्मेशन या मेडिटेशन करने का मन नहीं कर रहा हो, ठीक है, गाने भी सुनने का, कुछ भी नहीं करने का, बस ऐसा लगता है कि बैठे रहो ऐसे, उस टाइम पे मैं ये वीडियो चलाती हूँ। और मेरा ये ऑब्जर्वेशन है कि इसको चलाने से एक दो बार काफ़ी ज़्यादा हील्ड और रिलीव्ड महसूस होता है। आपको लगता है कि आपके अंदर जो भरा हुआ था वो कम हो गया थोड़ा सा, ठीक है।
थर्ड, कई बार रात को सोते टाइम अगर मेरा मन करता है तो मैं चला देती हूँ, क्योंकि ये इंस्टेंट पीस देता है। I don't know why, but इससे इंस्टेंट आपके थॉट कहीं भी हो, कैसे भी हो, किसी भी दुनिया में कितना भी नेगेटिव उल्टा पुल्टा सोच रहे हो, काफ़ी ज़्यादा रिलैक्सिंग और हीलिंग महसूस होता है। तो रेगुलर प्रैक्टिस तो मैं नहीं करती इसकी, बट ये इसको मैं रैंडमली यूज़ करती हूँ। लेकिन जिनको भी इन चीज़ों में इंटरेस्ट है, जिसको ये चीज़ करनी है, उनको मैं सजेस्ट करूँगी कि प्लीज़ इसको रेगुलरली एटलीस्ट 7, 21 दिन या 90 दिन तक कॉन्स्टेंटली करिए। जब आप ये करेंगे तो आपको स्पाइन के अंदर, पेट के अंदर, हृदय में, थर्ड आई चक्र मतलब आपके जो कपाल का भाग है वहाँ पे सेंटर में कई बार कुछ स्पिन होता हुआ नज़र मतलब महसूस होगा। So do not get scared. This is your emotion, this is your trauma, this is your fears, this is your emotions that is being released. But ये काफ़ी ज़्यादा पीस देता है, मैं अगर एक लाइन में बोलूँ तो, और आपको काफ़ी ज़्यादा रिलैक्सिंग और हीलिंग महसूस देता है अंदर से। तो ये एस्पेक्ट काफ़ी ज़्यादा स्पिरिचुअल है, सबको नहीं जचेगा, लेकिन कोई भी मेल या फीमेल जो खुद के ऊपर काम करना चाहता है, जिनके अंदर बहुत सारे सप्रेस्ड इमोशंस है, ना वो किसी से बात कर पाते हैं, ना ही वो कह पाते हैं, वो ये प्रैक्टिस कर सकते हैं और सिर्फ और सिर्फ 21 मिनट का है। तो मैं तो बस इसको कुछ बैठ के नहीं लगाती, सोते टाइम ईयरफोन के अंदर लगा के I keep my phone aside and that's it. वो 21 मिनट का that's it. तो उसमें आपको कोई एक्स्ट्रा एफर्ट्स भी डालने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन कई बार मैंने महसूस किया है कि 7 या 8 मिनट चलने के बाद मुझे ऐसा महसूस होता है that chakras are spinning, कुछ घूम रहा है अंदर, ठीक है। सो और अभी तक का मेरा खुद का अनुभव तो यही रहा है कि पीस महसूस होती है, हीलिंग महसूस होता है। तो आप इसको ज़रूर और ज़रूर प्रैक्टिस करना और इसको law of attraction से भी जोड़ सकते हैं आप, because LOA में बहुत सारे लोग जो है सबकॉन्शियस हीलिंग को, इंटरनल इमोशनल क्लीनिंग को, इस एस्पेक्ट को काफ़ी ज़्यादा अवॉइड कर देते हैं। उनको लगता है कि कॉन्शियसली वो जो भी चीज़ें सोच रहे हैं वो मैनिफेस्ट होता रहेगा, बट कई बार मैनिफेस्टेशन नहीं होने का कारण ये होता है कि आपकी इंटरनल क्लीनिंग, इमोशनल बिलीफ, अपने ऊपर काम करना थोड़ा सा बाकी है। तो chakra meditation जो है वो इन चीज़ों में इनडायरेक्टली हेल्प करता है।
और इसका रिज़ल्ट ये होता है कि आपको सुकून और शांति महसूस होती है। और इंसान जब सुकून में होता है तो वो अपने आप ग्रेटफुल होता है, सेल्फ लव करता है, उसको चीज़ें काफ़ी अच्छे से समझ में आती है। और कई बार अगर आप बहुत ज़्यादा थके हुए हैं, दिमाग में कोई काम के रिलेटेड टेंशन बहुत ज़्यादा चल रही है, घर में झगड़े कुछ भी, तो उस टाइम पे बस 21 मिनट इसको लगा के आराम से आंख बंद करके सो जाइए, आपको बहुत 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 रिलीफ मिलेगी। इतना तो होगा ही, that I can assure. और इसको आप एकदम डिसिप्लिन रिलीजियस प्रैक्टिस की तरह करना चाहते हैं तो रोज़ सुबह उठ के जैसे हम पद्मासना लगा के करते हैं वो तो बहुत ही अच्छे रिजल्ट देगा एक प्रॉपर कंसंट्रेशन के साथ। सो होप ये वीडियो आपको हेल्प करे, कहीं ना कहीं गाइड करे। और अगर आपको इसको प्रैक्टिस करना है प्लीज़ सी इन कमेंट के अंदर मैं लिंक अटैच कर दूँगी जिसको मैं प्रैक्टिस करती हूँ। उसके अलावा आप काफ़ी सारे और बहुत अच्छे मेडिटेशन है, आपसे जो रेजोनेट करे इंटरनेट के ऊपर आप सर्च करके उसको मतलब अपने लिए चला सकते हैं। मिलेंगे किसी और वीडियो के साथ। Thank you so much.